Class 12th electrochemistry के एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो में हम आप सभी का स्वागत करते हैं। जी हां, हमारे चैनल पर chemistry के पहली चैप्टर से इम्पॉर्टेंट हेडिंग की वीडियोज़ स्टार्ट कर दिया गया है बनाना और आखिरी चैप्टर तक सब बनाया जाएगा। विलयन का पूरा इंपॉर्टेंट हेडिंग हमने बनाकर चैनल के प्लेलिस्ट में डाल दिया है, जाकर वहां से देख सकते हैं। electrochemistry की भी काफ़ी वीडियोस पड़ चुकी हैं और इस वीडियो के माध्यम से हम विद्युत अपघटनी चालक, विद्युत अपघट्य, प्रबल विद्युत अपघट्य, दुर्बल विद्युत अपघट्य सब की परिभाषा आप सभी को बताने जा रहे हैं। आपको ये हल्का लग रहा होगा, लेकिन यह भी प्रश्न कई बार board exam में पूछा गया है और इस बार भी इसके पूछे जाने के चांसेस हैं। प्रबल विद्युत अपघट्य की परिभाषा बताएं उससे पहले हमें विद्युत अपघट्य जानना होगा। तो हमारी हेडिंग आ चुकी है यहाँ पर विद्युत अपघटनी चालक या आयनिक चालक, इन्हीं को हम विद्युत अपघट्य भी बोलेंगे। तो पूरी डेफिनेशन एक एक करके मैं आपको बहुत अच्छे समझाने जा रहा हूं, तो वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहें। आप हेडिंग डाल सकते हैं विद्युत अपघटनी चालक या आयनिक चालक, या फिर हेडिंग डालिए विद्युत अपघट्य। हमने क्या लिखा, वे पदार्थ जिनमें वैद्युत धारा का प्रवाह, वे पदार्थ जिनमें वैद्युत धारा का प्रवाह उनकी गलित अवस्था, उनकी गलित अवस्था या उनके विलयन में रासायनिक वियोजन से फलस्वरूप आयनों के द्वारा होता है। मतलब जो पदार्थ का गलित अवस्था में मतलब कि आपका जो धारा प्रवाहित करें या फिर उन्हीं पदार्थ का जलीय विलयन बना दें तो उसका रासायनिक वियोजन हो जाएगा, मतलब कि वो पदार्थ टूट जाएगा तो उससे आयन मिलेगा, उसके द्वारा मतलब धारा प्रवाहित हो, वो विद्युत अपघटनी चालक या विद्युत अपघट्य कहलाते हैं। इनमें आयनों द्वारा विद्युत के धारा का प्रवाह होता है, इसी कारण इन्हें आयनिक चालक भी कहते हैं। बड़ी परिभाषा हो गया, मज़ा नहीं आया। अब आप कैसे करोगे, तो आप कह लिए इसकी वे सभी पदार्थ जिनके जलीय विलयन या ध्रुवीय विलयन मतलब कि विलयन में वैद्युत धारा का प्रवाह किया जा सकता है वैद्युत अपघट्य कहलाते हैं। इस तरह से भी लिख दीजिएगा। एग्जाम्पल में अम्लीय विलयन, क्षारीय विलयन, लवण के विलयन, ठीक। अच्छा, जलीय विलयन में वियोजन के आधार पर वैद्युत अपघट्य दो प्रकार के होते हैं। पहला प्रबल वैद्युत अपघट्य, दूसरा दुर्बल वैद्युत अपघट्य। अच्छा, फिर प्रबल वैद्युत अपघट्य क्या है? वे वैद्युत अपघट्य जो जलीय विलयन या अन्य ध्रुवीय विलायकों में, वे वैद्युत अपघट्य जो जलीय विलयन या अन्य ध्रुवीय विलायकों में या ध्रुवीय विलायकों के साथ बने विलयन में लगभग पूर्णतः आयनित हो जाते हैं, प्रबल विद्युत अपघट्य कहलाते हैं। हमारे सामने जितने एग्जाम्पल हैं, अगर हम इसको जल में डालेंगे, मतलब अगर सौ ठो एन ए सी एल का अगर हम कण उसमें जल में डालते हैं तो सौ के सबों एन ए प्लस और सी एल माइनस में लगभग टूट जाते हैं। इसलिए जिस, जिसमें सारे कण जितने डाल रहे हो सबके सब मतलब धन और ऋण में टूट जाते हैं, वही आपके जो है प्रबल वैद्युत अपघट्य कहलाते हैं।
प्रबल वैद्युत अपघट्य के बाद हमारा दूसरा इसमें आएगा दुर्बल वैद्युत अपघट्य। तो वे वैद्युत अपघट्य जिनका जलीय विलयन में या अन्य ध्रुवीय विलायकों में एक साथ बने विलयन, मतलब कि अन्य ध्रुवीय विलायकों के साथ बने विलयन में बहुत कम आयनन होता है, यहाँ तक कि अत्यधिक तनुता पर भी पूर्णतः आयनन नहीं होता है, वो दुर्बल वैद्युत अपघट्य कहलाते हैं। मतलब उसको कितना भी डाइल्यूट कर दीजिए तब भी उसका आयनन उतना नहीं होता है। जैसे C S three C double O H है, अगर हम इसके सौ अणु लेते हैं और पानी में डाल देते हैं, किसी ध्रुवीय विलायक में डाल देते हैं, तो इसमें से नब्बे या पंचानवे अणु जो हैं बिल्कुल भी आयन में नहीं टूटेंगे, दस पाँच अणु ही जो है आयन में टूटते हैं। तो क्या पूरे अणुओं का वियोजन हुआ? क्या पूरे अणु जो हैं विलयन में टूट गए? नहीं, आंशिक मतलब बहुत कम अणु टूटे हैं, इसलिए ऐसे विद्युत अपघट्य का नाम हम क्या रखते हैं? दुर्बल विद्युत अपघट्य। क्या रखेंगे? दुर्बल विद्युत अपघट्य, ऐसे विलयन का हम नाम रखेंगे। ठीक, ध्यान दीजिएगा। ठीक, तो ऐसे और वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखे रहिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।